ये Particle start from the origin , एक पार्टिकल ऑरिजीन से मोजन करता है , चलो देखते हैं कहा जाता है X Y Оरिजीन से चलता है , ये स्टेट लाइन पर चलता है चलो एक सबसे अच्छे बात है सीट लाइन से रिकर्सीट अकोर्टिनेर टाइम origin से जाता है और straight line पर चलता है origin से infinite straight line है तो यह मैं एक straight line बना दिया कुछ ऐसे ठीक है यह particle कुछ time बाद क्योंकि इसका coordinate यहां positive दिया है तो यह root 3 और यह 3 coordinate यहां P point पर है और उसको time भी चुगा है T तो कहता है the line max with x-axis path यह particle अब यह path x-axis के साथ theta degree बना रहा हो यही मुझे निकालना है तो यह theta निकालना बहुत आसान है ठीक है क्योंकि यह y है तो यह 3 है यह root 3 है तो यहां से 10 theta आ जाएगा 10 theta कितना जाएगा भाई 10 theta आ जाएगा 3 y root 3 और अगर 3 y root 3 की जो value होती है वो कितनी होती है रेशनलाइज कर दो इसको रेशनलाइज कर दो तो थीरी ने 3 को यह root 3 आ गया इसका मतलब है हुआ कि theta is equal to 60 degree बारे बाई रे बाई मैं 60 degree मैं 45 लिगने जा रहा था तो यह 60 degree ठीक है manual जो mister झाल झाल। झाल झाल॥ झाल झाल॥ झाल झाल